उदर गोना में पुलिस की हद्या करने वाले दो आरोपी पुलिस की गिराफ्त से बाहर चल रहे थे दोनों आरोपी गुलु खान और विक्की खान पर पुलिस ने 10,000 का इनाम भी रखा था लेकिन इन दोनों आरोपी ओने कोर्ट में सरेंडर कर दिया है और इस बात के पुश्टी खुद गोना के एसपी राजीव मिश्रा ने की है वहीं आरोपीयों के सरेंडर से पहले उनका एक वीडियो भी सामने आया है जिसमें वो कोर्ट से मदद मांगते नजर आ रहे हैं अब भी कोर्ट पहुंचना के सोचना पुलिस तो नहीं लग पाई गया अचानल कि यह जोई शुटी पहुचे हैं इस कारण से वो पादी प्यार लिये जारा है तो पुली बाते हैं पता दिने है तो है भोपाल नगर निगम अपर आयूक्त रेजू बाफना की बदसलूकी से परिफशान नगर निगम की अधिकारी की तभियत बिगड़ गड़ गई है जिसके बाद निगम अधिकारी को आईसीउ में भरती कराय गया है निगम अधिकारी शहीर एहमद सिद्ध की जलकारे में ठेप असेसर के पद परपदस था निगम अधिकारी से अपर आयूक्त ने बदसलूकी की थी जिसके बाद कई निगम करमचारियों ने रिजू बाफना पर मानसिक प्रताढ़ना का आरोप लगाय था और मामले में निगम कमिशनर से भी शिकायत की थी उधर कटनी में नागरी कापोर्ति निगम के जिला प्रबंधक संजे सिंग को 60,000 की रिश्वत लेते लोकायुक्त ने गिरफतार किया है जब अलपुर में लोकायुक्त की 6,000 से टीम ने ये कारवाई की है दरसल इश्वर रोहरा ने शिकायत की थी कि बिल भुगतान की ये बज में उसे रिश्वत मांगी गई है 20 लाग का बिल पास कराने की ये बज में एक लाख रुपे मांगी गई थे जिस पर कारवाई करते हुए लोकायुक्त की टीम ने 60,000 की रिश्वत लेते संजे सिंग को गिरफतार किया है तो दरसागर में उपभोगताओं को पोस्ट ओफिस के करमचारी ने ठग लिया है दरसल लोगों ने पाई पाई बचाकर पैसे जमा किये थे लेकिन आरोपी ने उन पैसों से आई पील में 60 लगाया और सारे पैसे उड़ा दिये अब ये उपभोगता पोस्ट ओफिस में पास्वुक लेने के लिए दरदर की ठोकरे खा रहे हैं फिलाल पुलिस ने मामला दर्श कर लिया है और आरोपी को गिरफतार भी कर लिया है जाच में पुलिस ने खुलासा करते हुए बताया कि आरोपी ने सारा पैसा 60 में उड़ा दिया है मैंने तो मेरी पत्ट, जो मेरी हस्वेंट थी, मेरी एपडी करा के गई थी तो मैंने जो एक वार में खावर सुनी तो देखा, मैंने आए हैं पे आक चेक करवाया तो फरजी निखली और उसके लिए यहां पे आते हैं तो उसने पिसाल अहर बार ने मेरे साथ ऐसा दूखा किया है मुझे पुद नहीं समझ में आ रहा तो मैं क्या करूँ कर दो कर दो है और यहां जा निकालता हुआ हर साल पर अने जाने हमें जाने वाइपन कर दो हम पैसे ले नहीं आई अब इस खाती में खाता नमर गलत है अभी पैसा नहीं आगा दोचे दिन बाब आजाएंगी जब हम बताएंगी कि पैसा ने कब निकलेगा हमने अबनी बच्चों है करेते जमा अब पता जला है अब कल पोन वाया था बो आतो मुबाल मुबाल पर बात वाई थी देखा था हमने मुबाल पर के भाड़ी है क्या हुआ आपके साथ पाई से पता नहीं चल रहा हूं है और उन्हें कच्छू सुनाया हो रहे हुए यह हमें एक संग्यान में आया था हमारे पस कई फर्यादी आया हुए थे जिन्होंने अपना आफे दिन दिया था कि हमारे साथ दूर कदरी हुई है हमने पेसा जमा किया था पोस्ट ओफिस में और फिर चेक कराया थो उन्हें पता चला कि उनका खाता पोस्ट ओफिस में नहीं है और उन्होंने फिर नाम बताए कि हमने एक विसाल आहिरवार जो हाउसिंग गोड कालोनी बीना के हैं इन्हें दिया था और एक तर जो हमारे पास फर्यादी आये हैं वो सभी का जो कनेक्शन था विसाल आहिरवार से था